Hello everyone, today's topic is how to challenge yourself. हम खुद को कैसे चैलेंज करें? देखो, हर जगह आपने पढ़ा होगा कि खुद को चैलेंज करने के लिए हमें आउट ऑफ कंफर्ट जोन जाना होता है, और ये हर जगह लिखा है, इसका मतलब इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का यही सोल्यूशन है। So you have to come out of your comfort zone. जो काम आपको लगता है कि आप कभी नहीं कर सकते थे, वेदर इट इज़ स्मॉल और बिग, पहले स्मॉल से शुरुआत करें। लेट सपोज कि अगर आपको लगता है कि आप एक दिन में टेन टू फिफ्टीन मिनट्स जॉगिंग नहीं कर सकते हैं, कभी नहीं किया है, वो काम आप सबके सामने एक तरीके से रखें कि ये काम मैं आज करने वाला हूँ या करने वाली हूँ, राइट? अगर ये बात पब्लिकली सबको पता लग गई है, पब्लिकली इन द सेंस कि जिनके सर्कल में आप मिलते जुलते हैं वहाँ पर, राइट? और वो बात आपने रखी सबके सामने, मतलब कि ये सबको पता लग गई है और कहीं ना कहीं ये आपने खुद से चैलेंज किया है। अगर आज आप वो काम नहीं करते हो तो ये सभी लोग आपको पॉइंट आउट करने वाले हैं, कहीं ना कहीं आप पे उंगली उठाने वाले हैं। ये बात आपके माइंड में आ चुकी है, राइट? तो आपको वो काम उस दिन करना है, और जब आप वो काम उस दिन कर लोगे, डेफिनेटली यू विल फील कि आपने बहुत बड़ी बात कुछ हासिल कर ली अपनी लाइफ में, बल्कि वो कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये मैंने एक जॉगिंग का एग्जाम्पल लिया। उसी तरीके से लेट सपोज कि आप कभी भी एक दिन में बैठकर ट्वेंटी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस नहीं सॉल्व कर पाते हो, बट ये बात आपने अपने सिबलिंग्स, अपने पेरेंट्स के सामने जाकर कही कि आज मैं अपने twenty previous year question solve करूँगा और आपको दिखाऊंगा भी, राइट, करके मैं आपको उसका प्रूफ भी दूंगा। अब बात क्या हो गई, पब्लिकली हो गई, मतलब कि आपके पेरेंट्स के बाद पास बात पहुंच चुकी है और उनसे ज़्यादा आपको कोई भी पॉइंट आउट नहीं करेगा, राइट? भला आपका चाहते हैं लेकिन उनसे ज़्यादा कोई पॉइंट आउट भी नहीं करता है। वो आपको हर टाइम बोलते रहेंगे, अच्छा तू तो ये कर लेने वाला था, है ना। तो इस चीज़ का बेनिफिट लें। अब आपके माइंड में ये बात घूमती रहेगी, अगर मैंने ये काम नहीं किया, जोश जोश में तो कह दिया है मैंने, बट अगर मैंने ये काम नहीं किया तो आज मेरे पेरेंट्स या मेरे भाई बहन मुझे चिढ़ाने वाले हैं और लाइफ टाइम में मुझे किसी ना किसी वे में इस बात के लिए चिढ़ाते रहेंगे, राइट? तो वो काम ऑटोमेटिकली आप करना चाहोगे और जब आप वो काम कर लोगे तो उनके साइड से जो आपको अप्रिसिएशन मिलेगी वो आपके लिए गिफ्ट होगा और आपको खुद में भी बहुत अच्छा फील होगा। So moral of the story and moral of the topic is how to challenge yourself. आप अपने आप को कैसे चैलेंज कर सकते हो, तो अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलें। बट कंफर्ट जोन से ऐसे नहीं है अचानक कि आप प्लेन से बहुत डरते हो, एरोप्लेन से, और आपने उसको ड्राइव करना स्टार्ट कर दिया, उड़ाना स्टार्ट कर दिया एरोप्लेन, ऐसे नहीं कंफर्ट जोन से बाहर निकलना है, छोटे छोटे कदम लेकर आगे बढ़ना है, ठीक है? तो इस तरीके से आप खुद को चैलेंज करोगे। बट आप ये सोच रहे कि आज हम इस बारे में बात क्यों करें, खुद को क्यों चैलेंज करना है, इसकी भी इम्पोर्टेंस है। अगर आप खुद को चैलेंज करोगे तो कहीं ना कहीं खुद को इम्प्रूव करोगे, अपने लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस लेकर आओगे, क्योंकि चेंजेस लाइफ को बेहतर बनाता है, राइट? तो इसीलिए खुद को चैलेंज करते रहें, लाइफ को बेटर बनाते रहें और एंजॉय करें। Thank you.